नमस्कार दोस्तों, मैं Rajendra Singh आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने चैनल Knowledge Aur Gyaan में। दोस्तों, ज़्यादातर देखा गया है कि आजकल की भाग दौड़ भरी ज़िंदगी में इंसान अपने शरीर को, अपने स्वास्थ्य को बिल्कुल भी समय नहीं दे पाता और लगातार काम में लगा रहता है और टाइम बेटाइम खाता पीता रहता है, जिसकी वजह से छोटी-छोटी दिक्कतें उसके शरीर में आने लगती हैं। उनका सही तरीके से उपचार ना करके वो काम में अपने लगा रहता है और जिससे ये छोटी-छोटी दिक्कतें बड़ी-बड़ी बीमारियों का रूप लेके सामने आती हैं। तब उसको जो है अस्पतालों की ओर भागना पड़ता है और हज़ारों लाखों रुपए खर्च करने पड़ते हैं। अगर हम अपनी दिनचर्या में थोड़ा समय अपने शरीर, अपने स्वास्थ्य के लिए निकालें तो ये छोटी-छोटी बीमारियां हमारे शरीर में पैदा ही नहीं होंगी और हम बड़ी-बड़ी बीमारियों से भी बचे रह सकते हैं। यह थोड़ा समय हमें Exercise के लिए निकालना है। Exercise, Yoga, व्यायाम, इनके क्या फ़ायदे हैं, क्या महत्व हैं, इनके क्या लाभ हैं और इनको करते समय हमें किन-किन सावधानियों का ध्यान रखना है जिससे यह हमें फ़ायदा पहुंचाए, नुकसान ना हो। इस वीडियो में आज मैं यही आपको बताऊंगा और इसको पूरा देखिएगा ताकि आपको इससे पूरा लाभ मिले। चलिए शुरू करते हैं। अगर आपको ये वीडियो हमारा अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और ऊपर आई बटन को दबा के आप हमारे दूसरे वीडियो भी देख सकते हैं। लास्ट में हमारे Knowledge Aur Gyaan के लोगों को दबा के आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Exercise करने के इतने फ़ायदे और लाभ हैं कि अगर मैं पूरे बताऊंगा तो ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। अभी मैं थोड़े फ़ायदे आपको बता रहा हूँ इसके। Exercise जो लोग रोज़ करते हैं, चाहे वो आधा घंटा ही करते हों, इससे निगेटिविटी कम होती है, पॉजिटिविटी बढ़ती है और साथ में सब कुछ अच्छा लगने लगता है, एनर्जी बढ़ती है, इंसान पूरे दिन में ज़्यादा काम कर लेता है, टेंशन कम होता है, स्ट्रेस कम होता है, वज़न कंट्रोल रहता है, जिससे कई बीमारियां, हाई बीपी, शुगर वगैरह, हार्ट अटैक वगैरह आने के चांसेस बहुत ही कम हो जाते हैं। इससे उम्र लंबी होती है, शरीर की फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ती है, शरीर में लचकीलापन आता है और शरीर जो लचकीलापन रहता है शरीर में वो रोग मुक्त होता है। Exercise करने से जो पसीना निकलता है उससे शरीर के कई विषैले तत्व उसमें निकल जाते हैं और शरीर जो है कई बीमारियों से बचा रहता है। सुस्ती, ढीलापन, आलस उन लोगों को बिल्कुल नहीं होता जो रोज़ Exercise करते हैं। भूख अच्छी लगने लगती है और खाना भी हजम हो जाता है।
नशे की आदत को छोड़ने के लिए Exercise एक बेस्ट रास्ता है। इससे मांसपेशियां मजबूत रहती हैं, शरीर में ताकत रहती है। जो लोग रोज़ Exercise करते हैं, अगर वो एक दिन ना करें तो उन्हें कुछ अच्छा नहीं लगता और वो पूरा दिन सुस्त रहते हैं। Exercise एक एनर्जी टॉनिक के समान है जिसे रोज़ लेना चाहिए, अर्थात रोज़ आधा घंटा ज़रूर Exercise करनी चाहिए। इससे आप कई बीमारियों से बचे रह सकते हैं। दोस्तों, अगर आप अपने जीवन में कुछ बड़ा काम करना चाहते हैं, कोई लक्ष्य प्राप्त करना चाहते हैं, तो आपको सबसे पहले अपने आप को फिट तंदुरुस्त रखना होगा। उसके लिए सबसे आसान रास्ता है रोज़ Exercise करना, Yoga करना, व्यायाम करना। और इसका महत्व दोस्तों हमारी ज़िंदगी में उतना ही है जितना हमारी ज़िंदगी में रोज़ खाना खाना, काम करना, सोना। ये Exercise बल्कि उससे ज़्यादा महत्व रखती है। कुछ लोग इसको समझ नहीं पाते और जब उसको उनको बीमारियां घेरती हैं, डॉक्टर के पास जाते हैं, तो फिर डॉक्टर उनको कहता है कि आप जो है Exercise ज़रूर करिए, और वो डॉक्टर Exercise लिख के देता है कि ये ये Exercise करिए। अगर वो पहले ही Exercise करें तो उनको ये सब बीमारियां होना, उनका पैसा भी बचे और उनका समय भी बचे। जिन लोगों ने कभी Exercise या Yoga ना किया हो, अगर वो शुरू करना चाहते हैं तो बहुत अच्छी बात है, शुरू करें, लेकिन कुछ sawdhaniya ध्यान में रखें। नंबर एक, Exercise Yoga खाली पेट करें, भरे पेट कभी ना करें। नंबर दो, अपने शरीर के हिसाब से ही Exercise करें, अपने शरीर को उतना मोड़ें या उतना वज़न उठाएं जितना वो बर्दाश्त कर सके। ज़्यादा Exercise करने से शरीर में कुछ दिक्कत और भी पैदा हो सकती है, तो शुरू में कम Exercise करें और हल्की फुल्की Exercise करें। नंबर तीन, Exercise हमेशा ऐसी जगह करें जहाँ पे फ्रेश एयर आती हो, बंद कमरे में Exercise ना करें, क्योंकि बंद कमरे में ऑक्सीजन कम होगी और कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा होगी तो वो आपको नुकसान करेगी। जिन लोगों को कोई बीमारी या कोई और दिक्कत है, कृपया वो डॉक्टर से सलाह करके ही Exercise Yoga वगैरह करें। हमारी इन बातों पे अमल ना करें, पहले डॉक्टर से सलाह लें, फिर वो Exercise Yoga शुरू करें। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और आई बटन को दबा के, ऊपर जो आई बटन है उसको दबा के हमारे दूसरे वीडियो भी देखिए। और लास्ट में Knowledge Aur Gyaan का जो लोगो है उसको दबा के सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you, धन्यवाद, जय हिंद।